नमस्कार, मैं हूं अर्णिमा द्विवेदी। Ranveer Singh के एक एड को लेकर के मुश्किलों में फंसी कंपनी Bingo ने फिलहाल इस एड के ऊपर अपनी सफाई दी है। जिस तरीके से Ranveer Singh का हाल फिलहाल में एक एड आया था जिसमें वो Bingo के वेफर्स को प्रमोट करते हुए दिखाई दे रहे थे, लेकिन उस एड को लेकर के काफ़ी कंट्रोवर्सीज क्रिएट हो गई थी। व्यूअर्स का ये कहना था कि उसमें Sushant Singh Rajput की इंसल्ट की जा रही है, Sushant Singh Rajput की डेथ के बाद उनको टारगेट किया जा रहा है। लेकिन अब Bingo की तरफ से एक बयान जारी किया गया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि इस एड को एक साल पहले ही शूट कर लिया गया था, इसमें वो किसी की भी भावनाओं को आहत नहीं कर रहे हैं, किसी की भी इंसल्ट नहीं कर रहे हैं और Sushant Singh Rajput को टारगेट नहीं किया गया है। इस तरीके का एक बयान Bingo की तरफ से जारी किया गया है। उनका ये कहना है कि पिछले साल अक्टूबर 2019 में ही इस एड को शूट कर लिया गया था और इस एड को अभी तक इसलिए रोका गया था क्योंकि कोविड की वजह से इसका पोस्ट प्रोडक्शन काम नहीं पूरा हो पाया था। तो अब इस एड को जारी किया गया है, लेकिन इस एड को रिवील करने के पीछे किसी की भी इंसल्ट करना इस कंपनी का मकसद नहीं था। इस तरीके का एक बयान Bingo की तरफ से आया है। दरअसल Ranveer Singh का एक एड आया था Bingo को प्रमोट करते हुए जिसमें वो कुछ साइंटिफिक टर्म्स का यूज़ कर रहे थे, जिसको लेकर के व्यूअर्स की तरफ से इस तरीके के रिएक्शन आ रहे थे कि इस एड के थ्रू Sushant Singh Rajput की मौत के बाद उनको टारगेट किया जा रहा है, Sushant Singh Rajput की इंसल्ट की जा रही है। और इस एड के आने के बाद से व्यूअर्स ना सिर्फ हार्श कमेंट्स कर रहे थे, ना सिर्फ कमेंट्स पे कमेंट्स कर रहे थे, बल्कि कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई थी, लोग नाराज़ नज़र आ रहे थे। Bingo से ये भी कहा जा रहा था कि Bollywood को बॉयकॉट कर देना चाहिए, हैशटैग बॉयकॉट Bollywood ज़्यादा ट्रेंड करने लगा था सोशल मीडिया पर। वहीं Bingo को भी बॉयकॉट करने की बात आ रही थी, जिसके बाद से कंपनी ने इस एड के वीडियो पर से लाइक और डिसलाइक के कमेंट्स और बटन्स भी हटा दिए थे। लेकिन अब Bingo की तरफ से एक बयान जारी किया गया है जिसमें यह कहा गया है कि इस एड को Sushant Singh Rajput की मौत से पहले ही शूट कर लिया गया था, इसमें किसी की भी इंसल्ट करने का कोई इरादा नहीं था कंपनी का। और फिलहाल अगर किसी की भावना को ठेस पहुंची है तो हम माफ़ी मांगते हैं, पर Sushant Singh Rajput की या किसी भी एक्टर की किसी भी तरीके की इंसल्ट कंपनी नहीं करना चाहती थी। इस तरीके का बयान Bingo की तरफ से आया है।